तो सबसे पहले इस तरीके से आप ड्रेस के नीचे कोई थिक आप कार्डबोर्ड इस तरीके से रख सकते हैं, या फिर आप आर्ट पेपर का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप फ्रेम का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बहुत पतले टाइप के कपड़ों के ऊपर पेंट करते हैं तो आप ज़रूर फ्रेम का यूज़ करें। तो इस तरीके से पेंसिल से मैं यहाँ आउटलाइन कर रही हूँ, बट बहुत ज़्यादा नहीं करने वाली हूँ क्योंकि बहुत बहुत ही ज़्यादा ईजी है इसलिए। या इस तरीके से क्लाउड बना लीजिए। और पहले देखिए इस तरीके से आप कोई भी ढक्कन से भी आप कर सकते हैं, सर्कल करना है आपको। और कलर मैं यहाँ लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ, बट अगर आपके पास लेमन येलो नहीं है आप येलो ऑकर जो है आ, वो कलर भी यूज़ कर सकते हैं, I mean golden yellow भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसके साइड से इस तरीके के होगा, इस तरीके से मैं यहाँ दो नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। बहुत आसान है बट इतना ज़्यादा क्यूट और खूबसूरत है कि कोई भी बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, I mean baby girls को पसंद आएगी। आप कोई भी प्लेन ड्रेस के ऊपर इसको ज़रूर ट्राई करना अपनी बेबी के लिए। तो ये बन गई है। और यहाँ देखिए मैंने पेंसिल से इस तरीके से बटरफ्लाई कर लिया है। ये बहुत क्यूट टाइप की होगी, नॉर्मल जो ऐसे बटरफ्लाई होती है इस तरीके की नहीं होती है, ये स्पेशली बच्चों के लिए, इसलिए ये क्यूट टाइप का होगा। यहाँ मैं पिंक कलर यूज़ कर रही हूँ, बहुत सारे कलर होगा बटरफ्लाई में। और यहाँ फ्लैश टिंट कलर, बट अगर आपके पास नहीं है आप वाइट कलर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मेरी ये आ, कलर जो है ना, मेरी ये fabric colour I mean dress की जो कलर है तो वो थोड़ी लाइट कलर से है, तो इसलिए ऑलमोस्ट सारे कलर इसके ऊपर अच्छा लगेगा, ज़्यादातर डार्क कलर अच्छा लगेगा। तो यहाँ मैं साइड पे ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ, लाइट ग्रीन कलर। ये राउंड ब्रश से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कलर फील करना, इससे अच्छा है कि मैं फ्लैट ब्रश से इसको कलर करती। कितना ज़्यादा टाइम लगते हैं आप देखिए। बट अगर आप एकदम नई नई पेंट करते हैं ना, एकदम स्टार्ट ही किया है जस्ट, तो आपके लिए ये राउंड ब्रश बहुत आसान होगा। फ्लैट ब्रश में क्या होती है, जो एकदम नई जो काम करते हैं उनके लिए थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। कुछ दिन काम करने के बाद फ्लैट ब्रश उनके लिए यूज्ड हो जाती है। तो पहले अगर आप पेंट करते हैं ना तो आप दो नंबर की राउंड ब्रश, चार नंबर की राउंड ब्रश या ज़ीरो नंबर की राउंड ब्रश ज़रूर ले लीजिए, उससे आपकी बहुत सारी पेंटिंग हो जाएगी। और फ्लैट ब्रश में दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर, छः नंबर या आठ नंबर, छः को स्किप करके आप आठ नंबर भी ले सकते हैं। और यहाँ मैं स्काई ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ, बट अंदर जो है उसकी कलर मैं बाद में करूँगी। तो यहाँ देखिए मैं यह फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ, बट ये मेरी ब्रश की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, हेयर इसकी जो बहुत ज़्यादा स्प्रेड भी हो गई है, मैं ये यूज़ नहीं करती हूँ। अभी लगा कि थोड़ा सा है तो यूज़ कर लेती हूँ, बट ब्रश थोड़ी सी प्रॉब्लम होने से पेंट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है।
आपको आ, ऐसे कैमलिन की अभी मैं रिसेंट यूज़ कर रही हूँ, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है उसकी ब्रश। मैंने रिसेंट उसकी फ्लैट ब्रश लिया है, एक सेट जो आते हैं ना उसमें, बहुत ही अच्छी है ब्रश की जो हेयर की क्वालिटी है बहुत खूबसूरत है। तो यहाँ देखिए ये छोटी छोटी मेरी ब्रश में ऑलरेडी ऑरेंज कलर था तो इसलिए ये लग रहा है। अब ये यहाँ थोड़ी सी डार्क ग्रीन कलर, बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद होगा तो ये ज़रूर ट्राई करना और कमेंट सेक्शन पे बताना आपको ये कैसी लगी। आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि मैं कोई बेबी गर्ल की ड्रेस के ऊपर कोई पेंटिंग दिखाऊँ, तो मेरे पास कोई ऐसे मैंने ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ एक दो वीडियो में, बट ये मुझे बहुत दिन से मैं ऐसे ढूंढ रही थी जिसको एकदम कंप्लीट बहुत क्यूट सा हो, तो ये मुझे फाइनली ये डिज़ाइन मुझे मिला, बहुत अच्छा लगा। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन पे बताना ज़रूर। और अगर आपको इस टाइप की वीडियोस देखना पसंद है तो मेरी चैनल पे देख सकते हैं, आपको मिल जाएगी बहुत सारी इस तरीके की वीडियोस। और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं <laughs> इस तरीके की वीडियो देखने के लिए, वो बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना। और यहाँ देखिए या छोटी सी एक, इसको क्या बोलते हैं, कैटरपिलर तो नहीं है ये, हनी बी नहीं है, ये छोटी सी एक एंट की तरह है। और ये देखिए अच्छे से इसको प्रेस कर लीजिए, ये ड्राई हो गई है, उसके बाद ही यहाँ आप कलर करें, नहीं तो एकदम कलर जब ड्राई नहीं होने से कलर करेंगे ना तो बहुत स्प्रेड हो जाती है। ये जो ब्रश से मैं कर रही हूँ ये एक्चुअली मेरी बेटे के ब्रश है, उसके ब्रश लेके मैं कर रही हूँ। यहाँ देखिए क्यूट सी आईज़, बहुत ज़्यादा क्यूट है। एकदम हल्के हाथ से करना, कलर इधर उधर ना हो जाए, और हाथ से कलर ड्रेस के ऊपर लग सकते हैं तो उसके ध्यान भी रख देना। और आफ्टर वॉश इसको कुछ भी नहीं करना है, आई मीन आप हाथ से वॉश करें, ये कलर कुछ भी नहीं होती है, कलर छूटते नहीं है। इसको आप हमेशा हाथ से वॉश करें, कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट आप इजी के साथ इसको वॉश कर सकते हैं, या फिर कोई शैम्पू से भी आप इसको वॉश कर सकते हैं। अब देखिए ये सारे अच्छे से ड्राई होने के बाद आपको इस तरीके से ब्लैक से बॉर्डर लाइन बॉर्डर कर देना है, साइड पे आई मीन आउटलाइन कर कर लेना है। तो ये देखिए अभी बटरफ्लाई हमारी कंप्लीट अब होगी, हमारी क्यूट सी बटरफ्लाई।
अभी आपको शायद लग रहा है ये उतना तो खास कुछ नहीं लग रहा है, बट अब कंप्लीट होने के बाद देखना इतना ज़्यादा क्यूट है। তোমরা বাঙালি হলে অবশ্যই অবশ্যই বাংলায় কমেন্ট করো, বাংলাতে যা জানতে চাও বলতে পারো। আর ব্লগের চ্যানেল দেখতে চাইলে তো আমার ডিসক্রিপশানে আমি লিঙ্ক দিয়ে দিয়েছি, সেটা দেখতে পারো। तो यहाँ देखिए सबको हमें एक करना है और ऐसा कुछ भी नहीं है, जहाँ जहाँ मैंने किया है आपको इस तरीके से करना है। ड्रेस छोटी बड़ी साइज़ होती है तो आप अपने हिसाब से करें। एक दो चाहे तो आप, आ, आप यहाँ बटरफ्लाई एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं या फिर एक दो कम भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने क्लाउड करना एकदम भूल गई थी तो मैं यहाँ स्काई ब्लू से बना रही हूँ। इसको भी हमें आउटलाइन कर लेना है। अब देखिए कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और मैं क्या बोल रही थी, हाँ, इसको पेंट करने के बाद 24 आवर्स के लिए ऐसे रख देना, उसके नेक्स्ट दिन आप इसके बैक साइड पे प्रेस कर लेना। तो ये देख सकते हैं after complete. Thank you so much for watching this video. Have a very good day, take care, bye.